नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका हमारे यूटीब चनल पर तो दोस्तों हमें पता है कि यूपी पुलिस का एक्जाम 18 और 19 जून को होगा तो दोस्तों समय बहुत कम रहे गया है तो इसके मद्दे नजर मैंने रखते हुए मैं आपको डेली के डेली मैथ का एक वीडियो प्रोबाइट करूँगा जिसमें 10 कोस्चन इंप्रोटन होंगे और जो यूपी पुलिस के एक्जाम में आ भी सकते हैं तो दोस्तों बने रही है हमारा साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिससे अगर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिपिकेसन आप तक आ जाएगा तो दोस्तों ये पार्ट बन होगा और पार्ट वी इसका कल आपको मिल जाएगा इसमें दोस्तों टोटल TAN कोउश्चन होगे जो एक्जाम में आज सकते हैं चलिए स्टार्ट कर लेते हैं तो उनकी बरतमान आयू का योग बताईए तो दोस्तों हमें पता है कि उनकी जो भूत काल में मतलब कह सकते हैं पास्ट में उनकी आयू का जो रेसियो था 2 अनपा 3 था कितने बर्स पहले? 12 बर्स पहले अब 12 बर्स बात मतलब प्रजेंट में उनका रेसियो कितना हो गया 5 रेसियो 6 तो दस्तों यह रेसियो मैंने लिख दिया अब आपको दिखा रहा है कि 2 से 5 बनने में कितना टाइम लग रहा है तो मतलब पास्ट से प्रजेंट में जाने में 12 साल का समय लग रहा है तो मतलब रेसियो कितना बन रहा है 2 से कितना रेसि मतलब थिर स्यों की बैलू का हो जाएगी 12 इक पूंच रहा कि मतलब ये वाली या हम पता कि रीसियो की बैलू कितनी है चैना न्हूंत है इसथितने हो यह कितना हो जाएगा 44 इसको हम लोग ऐसे भी निकाल सकते हैं तो बर्तमान आयू का जो डिया हुआ है 5 एंड 6 इनको एड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 11 रेशियो तो 11 रेशियो की बालू कितनी है चार तो ग्यारा इंटू फोर इसकल टू चोवालिस यर्स आई होब आपको दोस्तें समझ में आया होगा चलिए नेस्ट कोसिंग कर लेते हैं नेस्ट है कि राम का बेतन ने छेसो तीस से बढ़ा कर साथ सो रुपए कर दिया गया बताओ उसके बेतन में कितने परसेंट की ब्रद्धी हुई तो हमको पताए कि छेसो उसकी पहले जो थी बेतन था सेलिरी थी छेसो तीस रुपए थी अब बढ़ा कर साथ सो कर दि तो कितने ब्रद्धी हुई साथ सो मैं से हम लोग 630 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा 70 तो total 70 की ब्रद्धी हुई मतलब कितनी ब्रद्धी हुई तो 70 को हम लोग ऊपर रखेंगे तो ब्रद्धी कहां से हो रही है 630 से इसको हम लोग denominator में रखेंगे हर में तो 70 बटे 630 percentage की बात कहरे है तो multiply 100 इसको 0 से 0 काड़ देंगे ये सादाम सत्तर ये सानिम तरे सट ओके तो ये हो जाएगा 10 इंटू 10 100 बटे 9 तो 100 बटे 9 को percentage में convert करेंगे तो कितना हो जाएगा 11 सेरी बनवाई 9% ओके यही हमारा answer हो गया चलिए next question करते है तो अगला question है एक cycle को 20,000 रुपए में बेचने पर 25% का लाब होता है यदि उसे 40% profit पर बेचा जाए तो सोरी ये cycle होगा तो cycle कितने रुपए में बिकेगी तो हमको पता है profit loss क्या होता है तो सबसे पहले इस type के सवाल करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि इस type के सवालों में हम लोग CP को हमेंसा 100 मानते मतलब क्रेमूल को और SP को जो profit मिलता है या loss होता है उसमें से 100 से घटा देते हैं या जोड देते हैं तो देखिए इसमें बेचरा होगा SP का मतलब होता है selling price मतलब बिक्रेमूल या बेचरा है जिस वस्तू को तो इसमें हम लोग 100 में कितना एड कर दें 25% का profit हो रहा है तो 25 इसमें एड कर देंगे तो 125% हो गया तो 125% की value क्या होगे 20,000 बीस हजार उपय में बेच रहा है तो आगे कह रहा है कि 40% का अगर profit हो तो मतलब 140% की value क्या होगी तो इसमें पूछ रहा है तो इसको X माल लेंगे cross multiply करेंगे then X स्कल्टू हो जाएगा 20,000 multiply 140 upon 125 इसको हम लोग काटेंगे तो इसमें आजाएगा 800 x 28 इसका multiply करेंगे तो इसमें हमारा हो जाएगा 22,400 रुपए I hope आपको दस्तों यह question समझ में आया होगा चलिए next question कर लेते है next question है कि 0.6 बार का मान क्या होगा जब भी इस type का question है तो सबसे पहले हमें याद रखना चाहिए कि 0.6 है उसमें बार है तो 6 हम लोग ऐसा ही लिख लेंगे upon में अगर एक बार है तो उसमें multiple बाटे में 9 कर देंगे अगर दो बार हम लोग बात में कर लेते हैं तो 0.6 बार है तो इसको हम लोग लिखेंगे 6 upon 9 इसको काट लेंगे तो हमारा answer हो जाएगा 2 बाटे 3 अब देखिए 2 बार बाला 0.39 पे 2 बार है तो 39 को ऐसे लिख लेंगे upon दो पे बार है तो 99 हम लोग कर देंगे दो बार इसको काट देंगे तो answer होगा 13 बाटे 33 next question है हमारा under root 5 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 so on infinite तक है root 5 देन अगर एक type का question आता है तो उसमें under root में जो value होती है भाही हमारा answer हो जाता है तो इसमें देखिए root 5 है तो यह हमारा answer हो जाएगा इसी प्रिकार अगर इसकी जगा 7 होता तो answer 7 हो जाता 9 होता तो 9 हो जाता तो इसमें यह 11 होता तो answer हमारा 11 हो जाता इस type का अगर question आता है तो आप आखे बंद करके answer लगा दीजी कि बही हमारा answer हो जाएगा अगर under root साथ दिया हुआ है infinite तक तो वो हमारा answer हो जाएगा I hope आपको दोस्तों समझ में आया होका यह question next question को यह चलते है next question है यदि x plus बना पान x is equal to 4 then x square plus बना पान x square की बैलोग क्या होगी तो इस type का question है तो सबसे पहले हम लोगों को जो दिया हुआ है x upon sorry x plus बना पान x is equal to 4 यह लिख लेंगे तो हमें निकालना क्या है x square plus बना पान x square तो हमें यह सोचना पढ़ेगा कि x square plus बना पान x square हमें बनाना कैसे है इसको तो अगर हम लोग इसको square करते है देखिए x plus बना पान x का whole square करते है तो हमारे यह value मिल जाएगी तो x plus बना पान x का whole square is equal to 4 का square एक तरफ का square हम लोग नहीं कैसे दोनों तरफ का हमें square करना पढ़ेगा okay then a plus b whole square का फारूनला क्या होता है a square plus b square plus 2ab देखिए यह हो गया x square plus बनापान x square हो गया, यह value हमें मिल गई तो हो जाएगा plus 2 into x into बनापान x, x से x कट जाएगा a square to, 4 का square क्या होता है 16, यह 16 हो गया तो x square plus बनापान x square plus 2 is called to 16 then x square plus बनापान x square is called to 16 minus 2 answer हो जाएगा, 14 चलिए next question कर लेते है अगला question है हमारा a किसी काम को 12 दिन में b उसी काम को 14 दिन में करता है यदि भाई, 4 दिनों तक 7 काम करें, तो काम कितना जो काम का है, 4 दिन तक काम तो 7 करते हैं, तो उसके बाद कितना काम मा की रह जाएगा तो इस type का question हमें करने से पहले सबसे पहले हम लोग data collect कर लेंगे तो A किसी काम को 12 दिन में करता है B किसी काम को 24 दिन में करता है तो 12 और 24 का सबसे पहले हम लोग LCM निकाल लेंगे, इस type का question को हम लोग time and work के question को इसी method से अगर करते हैं तो आसानी से हो जाएगा तो 12 और 24 का LCM कितना हो जाएगा 24 तो जो 24 आया वो हमारा हो जाएगा total work, मतलब पूरा काम अब हम लोग 12 का divide कर देंगे elegant नहीं करेंगे, 12 का divide 24 में करेंगे, तो उनका एक दिन का काम आ जाएगा तो 24 बटे 12 तो 2 एक दिन का काम इनका आ गया एका इसी प्रकाश 24 का divide करेंगे 24 में, तो B का एक दिन का काम आ जाएगा 1 तो A प्लस B का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, तो A प्लस B इसको आट कर देंगे तो 3 हो जाएगा 3 unit तो A plus B का एक दिन का काम हो जाएगा 3 unit तो जब एक दिन का काम इनका 3 unit है तो 4 दिन का काम कितना होगा तो 3 into 4 3 into 4 कर दिया तो 12 unit हो जाएगा तो 12 unit काम हो गया 4 दिन में तो सेस कम कितना बचा तो टोटल बर्क में हम लोग डिवाइट कर देंगे चार दिन का कम तो बारा बटे चवविस आंसर हो जाएगा एक बटे दो इतना काम सेस रहे गया आई होप आपको दोस्तों समझ में आया होगा चलिए नेस्ट कोस्टन कर लेते हैं कि अगला कोशन है कि 6 cm भुजा बाले एक संभाव तरबुच का चेत्रपल सेंटीमीटर स्कार में क्या होगा तो हमें संभाव तरबुच का एरिया या चेत्रपल कह सकते हैं क्या होता है root 3 by 4 a square मतलब side का whole square तो भुजा में दी हुई है 6 cm तो root 3 by 4 into 6 into 6 ओके यह हम लोग 2 से काटेंगे यह 3 हो जाएगा फिर 2 से काटेंगे यह 3 हो जाएगा तो answer हो जाएगा 9 root 3 cm square यह हमारा answer हो गया चलिए next question देख लें ते जो हमारा last question है अगला है 20% बाप 25% की लगाता दो छूट पर प्रभावी छूट क्या होगा प्रभावी छूट या कह सकते हैं एकल छूट तो इसके लिए हमें एक फॉर्मूला पता है a plus b minus a into b upon 100 जहाँ पर हम लोग a की value मानेंगे 20 b की value मानेंगे 25 इसका मान हम लोग पुट कर देंगे तो 20 plus 25 minus 20 into 25 upon 100 तो ये काटेंगे 25 चकुसो ये 4 से काटेंगे 5 इन दोनों को add करेंगे तो कितना हो जाएगा 45 और minus 5 करेंगे तो answer हो जाएगा 40% ये कल्छूट आएगा आज होप आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज कमेंट करके बताएं कि आपको इसका next part चाहिए कि नहीं चाहिए तो मैं अगर आपका कमेंट अच्छा रहता है तो मैं कल आपके लिए next part बनाऊंगा जिसमें कुछ important question होंगे जो यू पिपलिफ के exam में पूछे जा सकते हैं चली हम लोग फिर मिलते हैं कल